यार मेरी college life, मेरी school life से एकदम अलग थी school में मैं था एकदम ऐसा low life, किसी को नहीं बता था कि मैं exist भी करता हूँ and college में मैं ultimately बन गया था coolest kid on campus क्यूंकि school में मैं सिरफ पढ़ाई करता था और time waste करता था और gaming करता था और कुछ नहीं करता था बट जब मैं IIT में घुसा तो में को पहले ही साल में realize हो गया कि impossible है कि मैं इतना पढ़ लूँ और यहां पे एकदम smartest kids में आ जाओ तो मैंने सोचा कि इतने जादा तेज दिमाग वाले बच्चों के बीच में से मैं कैसे अलग से निकल के आ सकता हूँ उसके लिए मुझे cool बनने वाला path choose करना पड़ेगा और इस चीज़ पर ने एक podcast आने वाला है हमारे vlog चैनल पर तो वो पक्का से subscribe करके रखना नीचे description में link डाल दूँगा बट इस video के लिए और मैं बिल्कुल भी हाँ पे cocky नी sound करना चाता ऐसा चौड नी मचाना चाता किसी भी reason से लेकिन इस video के context के लिए बता रहा हूँ कि मेरको college के campus में सब जानते थे और ये चीज़ना आप कुछ भी काओ important होती है college में cool appeal करना इससे आपकी college life तो बहुत ज़्यादा fun बनती ही है लेकिन आपका एक बहुत अच्छा network बन जाता है जो कि आप college के बाद अपने professional life में use कर सकते हैं और personal life में भी और example अभी मैं किसी भी अपने junior को या even senior को भी contact करता हूँ college से निकलने के बाद चाहे मैं उस इंसान को जानता भी ना हूँ पहले से मैं उसको text करता हूँ उस इंसान को अल्रेड़ी पता होता है कि मैं कौन हूँ और वो इंसान खुश हो जाता है कि मैंने message किया बट मैंने ऐसा क्या किया जिससे कि मैं cool बन पाया और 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 भी क्या tips हैं जो मैंने नहीं करी और मैं कर सकता था और cool बनने के लिए बट उससे पहले मैं आपको बता दू कि भाई करियर पर focus जादा important होता है और coolness next priority होती है बट एनिवे देखो fun तो होता ही है what's up bro welcome and welcome back to be your best मैं हुसान काल रहा है और आज का वीडियो होने वाला है college coolness guide अगर college life का maximum fun और फायदा उठाना है तो ये वीडियो बहुत ध्यान से देखना सारे points और पूरा वीडियो एंड तक देखना क्योंकि एक giveaway भी छुपा हुआ है and to be your best in looks and personality अभी subscribe करो for new videos every single week and हाँ notifications on कर दें सबसे पहला point आप चाहते हो कि लोग आपको दोस्त बनाना चाहें क्योंकि यही cool की definition है right तो उसके लिए आपको होना पड़ेगा approachable and approachable होने के लिए आपको होना पड़ेगा एक nice person आपको kind होना चाहिए आपको बहुत प्यार से बात करनी है सबसे आपको चौड में बात नी करनी क्योंकि वैसे भी आप college में हो किस बात की चौड है में को यह बता and even अगर आपने life में बहुत कुछ उखाडा भी हुआ है तब भी आपको एकदम humble रहके बहुत प्यार से लोगों से बात करनी है देखो लोग कहते हैं कि एकदम ignorant होके चलोगे और एकदम ऐसे चौड में चलोगे तो लोग आपकी respect करेंगे नहीं वो respect नहीं होती मतलब यह नहीं कर रहा है कि हर चीज से आपको फरक पढ़ना चाहिए मतलब आप ऐसे इंसान बनो जिसको फरक नहीं पड़ता किसी opinions से बड़ अपने दोस्तों की care तो करोगे कोई न्यू इंसान आपसे आके बात कर रहे है उससे तो प्यार से बात करोगे वो bad boy bad boy वाली चीज लोगों ने इतनी जादा एक तो यूट्यूब पर चला दिया कि लोगों को लगता है कि bad human होना पड़ेगा तो सबसे प्यार और रिस्पेक्ट से बात करो चाहिए वो आपके teacher हो चाहिए वो आपके friends हो चाहिए वो आपके matter करती हैं लेकिन हर चीज के लिए आपको अपना opinion बनाने की जरूरत नहीं है तो जो आप इस चीज के balance रख लोगे तब आपकी जो appeal है वो एकदम cool हो जाएगी और for example ऐसे senior से चौड से बात करके उनको disrespect करके आप cool नहीं बनोगे शायद आपको दो लोग आके बोलेंगे भाई तुने तो उनको ऐसे बोल दिया लेकिन actual में आप अपने future relations भी खराब कर रहे हो और आप सबको यह दिखा रहे हो कि आप बत तमीज हो और similarly आपको अपने junior से भी बहुत प्यार से बात करनी है कोई जरूरत नहीं उनकी जा जाके ragging करने की उनको परिशान करने की उनको अगर आप अच्छे से guide करोगे तो आपकी बहुत जादा respect करेंगे for example मैं जब college में था मेरे एक senior थे जो की बहुत जादा जाने माने थे dance के लिए मतलब अलग level उनकी popularity थी उनका नाम था Akash Singh वो fourth year में थे और हम लोग first year में थे हम dance practice के लिए जाते थे तो वो आके हमें high बोलते थे और हम ऐसे हो जाते थे भाई यह कैसे हो सकता है इतना popular senior हमें high बोल रहा है खुद पहले और यार यह बहुत बड़ा hack है लोगों को high बोलना एक smile के साथ अगर आप लोगों को बस high hello भी बोल दोगे ना college में जाके तो वो next level पर ले जाएगा आपकी popularity है क्योंकि लोगों को लगेगा आप बहुत sweet हो approachable हो कभी आपसे बात कर सकते हैं और कभी-कभी मैं जानता हूँ कि मन नहीं करता किसी भी बात करने का लेकिन आपको at least high तो बोलना ही चाहिए लोगों और फिर चाहिए वो sports वाले लोग हो या फिर आपके class के मगगू मतलब nerd ल next important point college में cool बनने के लिए और मेरे साब से सबसे important point और मेरा favorite point है कि आपको दिखना बहुत attractive है यार देखो college life में जादा लोगों ने कुछ उखाड़ा नहीं होता है तो जब first impression बनता है वो आपकी outlook से बनता है कि आप कैसे दिख रहे हो कैसे बात कर रहे हो कैसे smell कर रहे हो अग थमनेल अच्छा नहीं होता आप नहीं क्लिक करते हैं आपको content के बार में पता ही नहीं चलता है थमनेल अच्छा करना पड़ा मेरे को तो इसलिए आपको अपनी outlook भी अच्छी करनी है और उसमें मेरे साब से सबसे important point आता है specially college में आपको smell अच्छा करना है तो कभी भी आप sports practice के बाद अपनी class में जा रहे हो तो बहुत सारे डियो लगा के जाओ ताकि आप में से बद्बून आए सुबह कॉलेज की किसी वी lecture अगेरा में जा रहे हो तो पक्का से एक perfume लगा के जाओ ताकि आप में से बहुत प्यारी smell आए तो लोग आपकी तरफ attract हो and हाँ आपने हमेशा एक मिंट रखा करो आपके मुह से बहुत बद हुआएगी क्योंकि college में सब लोग बहुत बग बग करते हैं दूसरी बहुत important चीज जो कि college में बहुत matter करती है वो है आपका hairstyle आपको पका से minimum महीने में एक बार तो अपना haircut करवाना ही करवाना है रोज अच्छे से style कर करो जादा products लगाने की ज़रूरत नहीं है निको आपके बाल डामेज हो जाएंगे लेकिन आप styles ही ऐसे करवा हो जो कि बिना product के भी चल जाएं जैसे कि मैंने भी recently crop cut और crew cut सब पे video डाला हुआ है channel पर जाके देख सकते हैं बहुत सारे videos है साथ ही आपको एकदम well groomed और neat दि जो कि तब होगी अगर आप एक अच्छा skincare routine follow करोगे और इन beards, skin वगएरा हर चीज पर already channel पर video है तो जाके पक्का से देख लेना तो ये grooming थी but attractive देखने के लिए बहुत important चीज होती है अच्छा fashion यार एकदम trendy वाले sneakers पहनो मैंने आपको अल्री budget sneakers वाली video में बहुत अच्छ कर रहा है वो college की vibe नहीं और attractive देखने में एक और बहुत important चीज आती है चलो accessories तो आपकी होई गई घड़ी वगएरा वो तो आपने साब fashion वीडियो में जाके आप देखी लोगे लेकिन आपका backpack बहुत बढ़िया होना चाहिए और ये cool बनने के लिए ये मत करना कि बस college में एक notebook लेकर चलेगा और एक pen लेकर चलेगा वो cool नहीं वो एकदम ऐसा लफंगा लगता है तो एक बड़ी आसा backpack लो हमारी backpack वाली वीडियो देख के उसके सारे budget वाले बताय हुए थे मैंने वो backpack लेकर आप जाओ और अपने सारे जो भी आपके everyday essentials होते हैं वो सब लेकर जाओ वैसे आपको college में backpack में क्या लेकर जाना चाहिए उस पर अगर एक अलग से वीडियो चाहिए तो मैंको comments में बताना यार अब आप कोओगे इतनी सारी चीज़े बता दी इसमें तो बहुत खर्चा आएगा देखो पहली बात तो ये कि आपको खर्चा करना पड़ेगा अगर cost मिला के again महीने का 300-300 खर्च करना होगा और अपनी beard को अच्छा रखने के लिए skincare वगरा करने के लिए again आपको महीने का 300-400 के करीब खर्च करना होगा and अच्छा fashion करने के लिए मैं एज्यूम करके चल रहो कि आपके पास basics already पड़े हैं जो कि आप हर जगा पहनते हो तो trendy अपड़े लेने के लिए हर महीने कुछ कूल कूल दिखने वाले देखो वो तो total आपके उपर है आप कितना spend करना चाहते हो बट मैं आपको कहता हूँ चलो आप महीने के 2000 spend कर लो तो यह सब मिला के आपके महीने का करीब 3000-3500 के बीच में minimum खर्च आएगा अब अगर आप य सारे तरीके होते हैं और YouTube पे तो बहुत सारे वीडियोज है कि पैसे कैसे कमा सकते हैं college में होके freelancing वगएरा कर सकते हो बहुत पैसा है उसके अंदर अपना इंस्टा YouTube शुरू कर सकते हो इसके बारे में मैं आपको बाद में और बताऊंगा अब next tip college में कूल बनने के लिए ब बात करनी पड़ेगी और लोगों से बात करने के लिए दो चीज़े बहुत important है पहली आपको लोगों को approach करना आना चाहिए और आपको अपने आपको introduce करना आना चाहिए कि भई मैं यह हूं और मैं आपसे क्यों connect कर रहा हूं वगयरा और especially first year में सब लोग चाहते हैं कि आपने लोगों से जा जाके तो बात कर ली अब एक बहुत important trick यह है जो कि मैं खुद नहीं करता था college में काश में करता होता जो मैंने अब जाके सीखी है अपनी एक friend से जिसका नाम नुश है और वो चीज है friends को friends से connect करवाना जब आप friends को friends से connect करते हो ना तो वो दोनों आप खुद जाके networking करते हो और लोगों को network करवाते हो तो उससे बहुत खतरना compound effect बनता है जिससे कि आप एक जने को जानते हो फिर उसके तरू 10 जनों को फिर उसके तरू 100 जनों को ऐसे सब लोगों आपको आपको जानते हो और आप सब लोगों को जानते हो और आपको एक और बह आप से दिल लगा लो भाई प्लेटॉनिकली करना है मतलब की एक फ्रेंडशिप लेवल पे करना है और इन दोस्तों के साथ आप सिर्फ यह मत सचो कि नेटवर्क करना है उनके साथ पार्टी वाटी करने जाओ यार कॉलेज लाइफ का सबसे इंपोर्टन चीज यही तो है कि आप फन भी करो बड़ा ऐसा हर हफते पार्टी वाटी करने वाद जाना ठीक है को कॉलेज में आपको करियर बनाना है नेक्स बहुत इंपोर्टन टिप कॉल बनने के लिए है बाई जिम जाओ मेरा मतलब है कि यार बॉडी बना अपनी फिजीक पे काम करो बाई जब आपके एज है आपकी बॉडी भी असानी से बन जाती है और प्लस आपके पास टाइम भी होता है कि आप जिम में लगाओ और साथ में अपने एक नूट्रिशन का रूटीन भी बना सकते हो और अपनी बॉडी में इंवेस्ट करना एक बहुत बड़िया चीज है और एक लॉंग टर हम इंवेस्टमेंट है मतलब आप कॉलेज में बॉडी बनाना शुरू कर दोगे आपकी उसके बाद बॉडी मेंटेन करना असान हो जाएगा अब नेक्स टिप पर आते हैं जो की कूल बनने की सबसे इंपोर्टन टिप आपको किसी कम्यूनिटी का पार्ट होना है तो अगर आप यार माक्स दोती नंबर कम भी लिया होगे और उसकी जगह वो टाइम किसी और कूल चीज में इंवेस्ट करोगे किसी क्लब को जॉइन करके उसके टॉप पे पहुंचने में तो वो आपकी लाइफ में बहुत जादा आड़ करेगा नहीं सिर्फ वो आपको कॉलेज में बहुत कूल बना देगा लेकिन आपकी प्रोफेशनल लाइफ के लिए बहुत अच्छा है और आपका दिमाग खोलने के लिए भी बहुत अच्छा है तो सीवी भी बनेगी आपकी आपका कारेक्टर भी बनेगा बट एनिवे हैं पर मैं आपको कॉल बनने की टिप्स दे रह आपको अपने कॉलेज में आप जब उसके टॉप 3 में पहुंच जाओगे न तब पूरे कॉलेज में पता होगा कि भाई ये बंदा डांसर है ये बंदा सिंगर है तो लोगों में एकदम पॉपुलारिटी फैल जाएगी आपकी और अगर आप किसी क्लब में टॉप 3 नहीं है अपने कॉलेज में किसी भी हालत में और यह मत बोलना कि नहीं मैं तो टालेंटिड नहीं हूँ नहीं मेरे अंदर स्पॉर्ट्स वाली जीन्ज नहीं नहीं है ब्रो टैलेंट से हमेशा उपर रहता है हाड़ आप हाड़ वर्क करोगे उसमें पूरा घिस दोगे आप पका बनाना पड़ेगा तो मैंने कॉलेज के फिल्मेकिंग क्लब में एक दम रेवल्यूशन ले आया एक वाइरल वीडियो बनाके मेरे सेकंड यर में और वहां से मेरी पॉपुलारिटी लेकिन उसको आपको शो आफ नहीं करना है क्योंकि आसी कोई खास चीज नहीं है लेकिन तब भी टी शिर्ट मांगते हैं और इवेंट्स में एंट्री वगरा मंगते हैं उन समय चौर होती ही होती है जैसे मुझे याद है हमारी एक fest होती है rendezvous काफी बड़ी fest होती है उसमें मैं जब core team member बनाता काफी लोगों का एकदम behavior ही change हो गया था मेरे साथ इसलिए प्यार से बात करने थी कि भई passes मिल जाएंगे हमारे events के और वैसे ना कुछ लोग आपको इस चीज के लिए मना करते है जिससे कि आप बहुत जादा learn करते है नेक्स बहुत important point college में cool बनने के लिए आज कल की digital age के लिए है social media पे आपको एकदम फोड़ना है अब मैं मानता हूँ कि कुछ लोगों को social media पे कुछ भी डालना नहीं पसंद होता तो आप यहाँ पर अपना decision ले सकते हो कि आपको नहीं पसंद social media पे आना तो आप मत आओ लेकिन मैं बस यह कह रहा हूँ कि social media पे आके आपको फाइदा होगा as long as अपनी mental health आप maintain कर लेते हो देखो college में social media best होता है आपकी popularity के लिए आप अपनी social media पे बड़िया बड़िया पिक्स और रील्स विडियो वगरा डालते रहोगे और college के लोग वो देखते रहेंगे तो next time जब आप actual में उनके सामने चल रहे होगे वो आपको देखे करेंगे यार इसने कल post बड़िया ड करो आप basic lifestyle वाली चीज़े पोस्ट करो अपने दोस्तों के साथ जाते हो या class class में लाब वगरा में experiment चल रहे है उन सब की photos उन सब की reels वीडियो आपको pro बनने की कोई ज़रूरत निया आपको crazy content बनाने की ज़रूरत निया मैं बस कह रहा हूँ आप post किया करो हफते में एक पोस्ट कर दो और वैसे भी जो college lifestyle वाला content होता है न वो college students में काफी चलता है और एक और चीज़ अपने bio में अपने college का नाम डालना मत भूलना अगर आप चाहते हो कि बाकी college वाले लोग आपको discover कर पाए और इससे भी फायदा होता है जब आप instagram जैसी platform पे अपनी personality बनने के लिए अब आप इसको प्लीज गलत सेंस में मत लेना यार आपको गरीब नहीं दिखना है देखो पर हमने fashion की बात तो करी थी वो अलग है लेकिन आपको अपने behavior में भी गरीब नहीं दिखना सामने वाले को doesn't matter कि आपके पास actual में कितना पैसा अब मैं यह नहीं कह कि आप पैसे waste करो आपको अपनी budget अच्छे से manage करनी है for example अगर आपके पास उस ताइम पर पैसे नहीं है और आपके बाखी के दोस्त जो हैं वो किसी restaurant में जा रहे हैं मां खाने के लिए आपको पता है कि आप उतना effort नहीं कर पाऊगे और अगर वो आपके normal से दोस्त है तो और आपको बहुत जरूरत है उस time पर तो आप फिर भी ले सकते हो बट ये borrow करने वाला फिर वापस देने वाला फिर सामने वाला आपको बाब में अगर एक बार भी आखे बोलेग ना भाई तुने मेरे पैसे नहीं दिये वहाँ पर आपका coolness बहुत कम हो जाएगा अपनी चीजों के लिए खुझ से पैसे दो और कभी-कभी थोड़े जादा पैसे पड़े तो अपने दोस्तों के लिए भी पैसे दे दो लेकिन आपको किसी के favors नहीं लेने इन चीजों से क्या होता है लोग आपके पीछ आपके बारे में ये सब नहीं बोलते कि ये कंजूस है या आ जाएगा भाई अब आप college में हो पैसे कमाना शुरू कर दो legal तरीके से कुछ जैसे मैंने college में थोड़ा अलग तरीके से पैसे भी कमाये थे आपको वैसे नहीं कमाने आपको कमाने है कुछ legal तरीके से मैं कौई एक skill सीखो और freelance करना शुरू कर दो अगर आप महीने के 5-6, 6,000 भी कमा रहे होगे ना आपके दिमाग से बहुत बढ़ा बोज हट जाएगा और यहां पर एक छोटी सी टिप यह भी है कि इस ego में मत रहना कि नहीं मुझे तो अपनी इतना कमाना है कि मैं college की fees दे पाऊं ताकि मेरे mom-dad को ना देनी पड़े अगर आपके mom-dad को बहुत दिक्कत हो रही है college fees देनी की अगर उनको दिक्कत नहीं है वो अराम से दे पा रहे है तो उनको देने दो आप पैसे कमा के उन्हें और किसी चीज़ में इन्वेस्ट करो मैं कहरो अगर आपने filmmaking पकड़ी है तो आप filmmaking में next level की videos बना मना के YouTube पर डाल रहे हो वो जब लोगों को पता चलेंगी तो लोगों को यूटीव अगर देखी जाएगा लेकिन मान लो कि आप crazy football player हो अपने college के लेकिन generally लोगों को पता ही नहीं चल रहा तो कुछ बार अपनी college की jersey पहन के जाया करो और अपनी football लेके जाया करो और हा यार class में लफंगे मत बनना बैक बेंचर मत बनना थोड़ा सा ध्यान देदिया करो class में तो आपको बाद में पढ़ाई भी कम करनी पड़ेगी क्योंकि 2022 है यहाँ पर backbencher cool नहीं है यहाँ पर all rounders cool है और इसमें चोटा सा point हो रहाता है कि growth के लिए आपको time अची सीजों पर devote करना पड़ता है लेकिन बाकी लोग ऐसा tv shows और movies देखके time वहाँ पर बहुत जादा वेस्ट कर रहे हैं अपना लेकिन वो cool लग रहे हैं क्यो shows नहीं देखता generally मैं कोई shows नहीं देखता actually यह बहुत secret बतारो मैं आपको लेकिन मेरको उस चीज़ के बारे में बात करनी होती है cool बनने के लिए अपने दोस्तों के साथ तो मैं YouTube पे उन shows की 15-minute वाली summary देखके चला जाता हूँ उतना information काफी होता है and next बहुत important point जो की coolness में बहुत matter करता है वो है नशे भाई 2022 चल रहा है it is much more cool to not smoke अगर आप एक group में हो आप smoke नहीं कर रहे है और आप उसको confidence से बोल रहे हो एकदम लेकिन आप दोस्तों के साथ खड़े हो बस आप smoke नहीं कर रहे है तो वो जादा cool है और ये भी जादा cool है कि अगर आप party कर रहे हो सब भंड पड़े हैं गिरे पड़े हैं एकदम और आप गिरे नहीं पड़े हो आपने शायद एक या दो या तीन ड्रिंक्स लिए माक्स और आप enjoy कर रहे हो बस तो वो जादा cool है और कोई आपको अगर drugs बगएर offer करते है और आप उसको कहते हो कि नहीं मैं नहीं करना चाता मैं उसके बिना ही एकदम energetic हूँ तो वो जादा cool है यार देखो peer pressure में आके करना गलत है बट थोड़ा बहुत experience के लिए चलती है ये सारी चीजें लेकिन आपको उसमें खोना नहीं है specially smoking से तो एक दम दूर रहना ड्रिंक आप फिर भी कभी कभी कर सकते हो और drugs की ऐसी चीज है कि आपको नहीं पता कि वो road आपको कहां लेके जाएगी मेरे college के ऐसे बहुत दोस्त जिन्होंने ऐसा हरी पत्ती से शुरू किया था और अभी लास्ट सबसे important point है college में dating देखो college best time होता है dates पर जाने के लिए क्योंकि जब आप dates पर जाते हो और लोगों को पता चलता है कि आप dates पर जा रहे हो तो वह बहुत कूल लगता है लोग के दिमाग में आपके लिए respect अलग level पहुंच जाती है और आपको अंदर से भी अच्छ में या बगल वाले college में उस पर भी एक video आने वाली हो तो बट हाँ अगर आप college में आपकी girlfriend है या फिर आप dating करते हो तो वह बहुत respectable माना जाता है यही है reality तो anyway यही थी tips लेकिन याद रखना कि college में जो coolness बनाते हो वह college में ही खतम हो जाती है आगे चलता है सिर्फ आपका network तो इन टिप्स को ज़्यादा सीरियस्ली मत लेना बस मैं आपकी help करना चाहता था कि college में cool कैसे बने और मैं अपने experience से बताना चाहता था आपको अब आज आते है इस वीडियो के giveaway पे इस वीडियो पे भी 7000 लैक्स कम्लीट होते ही मैं गिवेवे करूँ मेरे किसी एक lucky subscribers को स कि वेष्ट